आप सभी को नमस्कार, मेरा नाम Manoj Pandey और आप देख रहे हैं EV Hindi. दोस्तों, आज मैं फिर आ गया हूं आप सभी के सामने कुछ नई EV खबरें लेकर, यानी कि EV न्यूज़। और आज की जो सबसे पहली EV न्यूज़ है दोस्तों, वो आपके लिए ये है कि देखिए, आप कुछ समय से देख रहे होंगे कि आपको काफ़ी ये खबरें सुनने को मिल रही होगी कि आज ये इलेक्ट्रिक स्कूटर खारदुंगला तक पहुंच गया, आज ये इलेक्ट्रिक स्कूटर खारदुंगला तक पहुंच गया। अब एक ऐसी ही खबर सामने आई है जिसमें कोई इलेक्ट्रिक स्कूटर खारदुंगला तक नहीं गया, बल्कि एक इलेक्ट्रिक ऑटो खारदुंगला तक गया है। देखिए, बेंगलुरु के कंटेंट क्रिएटर है jothi viknesh, जिन्होंने 19,000 किलोमीटर की यात्रा तय कर कर, जिस पर उनको लगभग 8 महीने लगे, 20 शहरों से होते हुए गुजरे, इस यात्रा को तय कर कर वो पहुंचे खारदुंगला, जो कि करीबन 17,900 फीट की ऊंचाई पर है, अपने Mahindra treo ऑटो में। इस ऑटो में उन्होंने इस पूरी यात्रा को तय किया और वो खारदुंगला की ऊंचाई तक इस ऑटो को ले गए। उनकी इस मेहनत का परिणाम उनको ये मिला कि आनंद महिंद्रा जी की तरफ से एक एप्रिसिएशन मिली और इसी के साथ उन्हें Guinness book of world record में उनके इस ऑटो का नाम दर्ज हुआ और Mahindra treo ऑटो पहला ऐसा ऑटो बन गया है जिसने लॉन्गेस्ट ट्रैवल डिस्टेंस किया हुआ किसी इलेक्ट्रिक ऑटो ने। तो ये खिताब अब महिंद्रा के नाम जाता है jothi viknesh के कारण। अब जब इतनी गाड़ियां खारदुंगला जाने लगेंगी तो खारदुंगला में एक चार्जिंग स्टेशन की ज़रूरत होगी। और आज की दूसरी खबर दोस्तों इस चार्जिंग स्टेशन से ही जुड़ी है। देखिए, लद्दाख को कार्बन न्यूट्रल यूनियन टेरिटरी बनाने के लिए वहाँ की जो, अ, यूनियन टेरिटरी एडमिनिस्ट्रेशन है, उन्होंने CESL convergence energy system limited के साथ एक, एक MOU डील साइन की थी पिछले साल। उस डील के तहत अब इस CESL ने लद्दाख में एक चार्जिंग स्टेशन इंस्टॉल किया है, जो कि पूरा सोलर पावर्ड चार्जिंग स्टेशन है। सूर्य की किरणों से उसे, अ, बिजली प्रदान होती है और वो बिजली से इलेक्ट्रिक गाड़ियों को चार्ज कर सकता है। और इस चार्जिंग स्टेशन को, अ, तब इंस्टॉल किया गया जब पूरे भारत में आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाया जा रहा था। तो इस 15 अगस्त को लद्दाख को सौगात में मिला ये चार्जिंग स्टेशन और अब अगर आप अपनी इलेक्ट्रिक गाड़ी को लद्दाख लेकर जाएंगे तो वहाँ पर आप इसे चार्ज कर पाएंगे। अब बढ़ते हैं दोस्तों आज की तीसरी खबर की ओर। जैसा कि आप जानते हैं कि कुछ समय पहले मुंबई में भारत की सबसे पहली डबल डेकर इलेक्ट्रिक बस को नितिन गडकरी जी द्वारा लॉन्च किया गया था। और अब इन बसों की ही अगर हम बात करते हैं तो चलते हैं दिल्ली की ओर। दिल्ली देखिए कुछ समय से खबरों का विषय रहा है, अभी काफ़ी चर्चित था खबरों में, आप जानते ही होंगे, लेकिन इस बार दिल्ली चर्चित है अपनी इलेक्ट्रिक बसेस को लेकर। दिल्ली में सत्तानवे, सत्तानवे और नई इलेक्ट्रिक बसेस को अब जोड़ दिया गया है, जिससे टोटल दिल्ली की इलेक्ट्रिक बसेस का काउंट हो जाता है दो सौ उनचास, टू 249 इलेक्ट्रिक बसेस। इन बसेस को टाटा के द्वारा डिलीवर किया गया था, जिनको दिल्ली के माननीय चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरीवाल और शिक्षा मंत्री मनीष सिसोदिया जी द्वारा हरी झंडी दिखाई गई। इन इलेक्ट्रिक बसेस की अगर मैं बात करूं दोस्तों तो इलेक्ट्रिक बसेस 12 मीटर लंबी है, जिसमें 35 लोग आराम से बैठ सकते हैं और इस बस में सेंट्रलाइज्ड एसी है, तो सभी लोगों को ठंडी ठंडी हवा भी एसी की मिलती रहेगी। ये तो थी दिल्ली और मुंबई की खबरें। अब बढ़ते हैं आज की अगली खबर की ओर। दोस्तों आज की अगली खबर भी दिल्ली की तरफ से ही है। जैसा कि आप जानते होंगे कि पिछले काफ़ी महीनों से हीरो इलेक्ट्रिक सेल्स के मामले में पिछड़ रहा था और फिर एकदम अचानक से हीरो इलेक्ट्रिक अब दोबारा इलेक्ट्रिक टू व्हीलर्स की सेल्स में लास्ट मंथ नंबर वन पोजीशन पर आ गया था। उनकी सेल्स को लेकर अब दिल्ली सरकार के द्वारा उन्हें सम्मानित भी किया गया है दिल्ली के 2022 स्विच दिल्ली ईवी अवार्ड से सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रिक टू व्हीलर सेल करने के मामले में। दोस्तों आज की अगली खबर ये है कि जुलाई 2022 में किया के द्वारा भारत का सबसे फास्ट ईवी चार्जर जो है इंस्टॉल किया गया था, जो कि 150 किलोवाट डीसी चार्जर था गुड़गांव में। लेकिन यहाँ पर किया ने अपने ही इस रिकॉर्ड को तोड़ा है और उन्होंने भारत का सबसे फास्ट डीसी चार्जर इंस्टॉल कर दिया है केरला के कोची में। ये चार्जर 240 किलोवाट आवर का डीसी चार्जर है दोस्तों। तो आप उदाहरण के तौर पर समझिए कि अगर एक टाटा नेक्सॉन को उसके नॉर्मल पोर्टेबल चार्जर से चार्ज होने में समय लगता है साढ़े छः घंटे, तो वही टाटा नेक्सॉन एक 50 किलोवाट के डीसी चार्जर से 0 टू 80 परसेंट छप्पन मिनट में, 56 मिनट में चार्ज हो जाती है। तो यहाँ पर हम देखिए 50 किलोवाट के डीसी चार्जर से जो टाटा नेक्सॉन छप्पन मिनट में चार्ज हो जाती है, तो उसका क्या रिएक्शन होगा जब वो 150 किलोवाट के डीसी चार्जर में उसको जब चार्ज किया जाएगा और उससे भी ज़्यादा जब 240 किलोवाट के डीसी चार्जर में उसे चार्ज किया जाएगा। और इसके पीछे शायद हो सकता है कि किया के अपने भी कुछ प्लान्स हो, क्योंकि किया की इलेक्ट्रिक कार EV6 आपको 528, 528 किलोमीटर की रेंज तो देती है, लेकिन उसे 10 से 80% चार्ज होने में करीबन 18 मिनट लग जाते हैं, लेकिन 350 किलोवाट डीसी चार्जर की मदद से। तो शायद कंपनी अपनी इस कार के लिए और ज़्यादा से ज़्यादा डीसी चार्जर भारत में लॉन्च कर सकती है। आज की अगली खबर दोस्तों ये है कि मर्सिडीज़ ने अपनी नई इलेक्ट्रिक लग्जरी कार को भारत में लॉन्च कर दिया गया है। इस कार का नाम है दोस्तों Mercedes AMG EQS 53। इस कार की कीमत है दोस्तों 2.45 करोड़ रुपीस। इसका एक्स शोरूम प्राइस है ऑल ओवर इंडिया। और इस कार की खासियत यह है दोस्तों कि इस कार में 570 किलोमीटर, 570 किलोमीटर की रेंज आपको मिल सकती है और ये कार 0 टू 100 किलोमीटर पर आवर की स्पीड को 3.8 सेकंड में ही ग्रैब कर लेती है। तो काफ़ी कमाल का एक्सेलरेशन इस कार का। इस लॉन्च के दौरान कंपनी ने बताया कि उनके और भी कई प्लान्स हैं इंडियन मार्केट को लेकर। कंपनी ने बताया कि आने वाले पाँच सालों में जो उनकी टोटल सेल्स होगी मर्सिडीज़ की, उसमें से करीबन 25% सेल उनकी इलेक्ट्रिक कार से हो सकती है।
और इसीलिए कंपनी ने अपनी कुछ प्लान्स के अकॉर्डिंग इस इलेक्ट्रिक कार को भी लॉन्च किया गया है। और उसके बाद कंपनी दो और नई इलेक्ट्रिक कार को लॉन्च करेगा, जिसमें आपको आ, कुछ महीनों बाद E Q S five eighty electric car देखने को मिल सकती है और उसके बाद नवंबर तक आपको इनकी seven seater electric S U V E Q B भी देखने को मिल सकती है। अब आज की आखिरी खबर दोस्तों ये है कि दुनिया की सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रिक कार्स मैन्युफैक्चर करने वाली चाइनीज़ कंपनी BYD, जिसने सेल्स में टेस्ला को भी पीछे छोड़ दिया था, अब वो अपनी electric SUV को जल्द ही भारत में उतारने की तैयारी कर रहे हैं और हो सकता है कि आने वाले त्योहारों के सीज़न में आपको उनकी ये इलेक्ट्रिक कार, electric SUV देखने को मिल भी जाए। और अगले साल होने वाले ऑटो एक्सपो 2023 में दिल्ली में कंपनी अपनी हैचबैक, सेडान और एसयूवी और अपनी ब्लेड बैटरी टेक्नोलॉजी को भी शोकेस करेगी और अपने प्लान्स के बारे में बताएगी। ये ब्लेड बैटरी टेक्नोलॉजी वही है दोस्तों जिसकी मदद से आपको एक इलेक्ट्रिक कार में 450 से लेकर 500 किलोमीटर तक की रेंज मिल सकती है। तो बस आज के समाचार यहीं पर समाप्त होते हैं दोस्तों। अब मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। वीडियो लेकिन अगर आप यहां तक देख चुके हैं तो कृपया नीचे दिख रहे सब्सक्राइब बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि ऐसे ही EV संबंधित जानकारियां हम आप तक पहुंचाते रहें। अब मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए गो ग्रीन गो इलेक्ट्रिक।